देखिए, आज मैं आपको गुलाब के बारे में कुछ बताना चाहूँगी। देखिए, ये जो गुलाब है, सबसे पहले इसकी समस्या होती है पीली पड़ना, पत्तियाँ पीली पड़ जाती हैं। देखिए, मेरी भी हो रही हैं कि आप इसमें पीली पड़ने का कारण होता है कि या तो ज़्यादा मात्रा में पानी का देना या बहुत कम इसको पानी की ज़रूरत है, ये भी इसकी पहचान है। तो आप इसकी पीली पत्तियाँ हटा दीजिए, बहुत आसानी से पीली पत्तियाँ सब झड़ जाती हैं। सेकंड बात होता है कि इसमें ग्रोथ नहीं होती। रीज़न क्या होता है ग्रोथ ना होने का? रीज़न यही होता है कि हम इसको प्रॉपर तरीके से इसमें नाइट्रोजन नहीं दे पाते, जो कि इसको जिस चीज़ की इसकी ज़रूरत है, जो इसकी रिक्वायरमेंट है, हम वो पूरी नहीं कर पाते। तो उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, बोन मील आता है, आप प्लांट्स के लिए, गुलाब के लिए खासकर बोन मील बहुत बेस्ट रहता है, आप वो लगा सकते हैं। तो बोन मील लगाने का तरीका क्या है कि हम इसके चारों तरफ बोन मील डाल दें और उसमें गुड़ाई कर दें। गुड़ाई करने के बाद हम इसमें पानी नहीं डालेंगे। दो दिन बाद हम इसमें पानी डालेंगे और फिर छः सात दिन तक पानी नहीं डालेंगे। उसके बाद आप देखिएगा कि किस तरह से इसमें कलियाँ निकलनी स्टार्ट हो जाती हैं। आप इस तरह से देखिएगा कि कलियाँ ही कलियाँ आने लगती हैं। बॉन मील दे सकते हैं, एन पी के दे, दे सकते हैं, डी ए पी दे सकते हैं, लेकिन एक लिमिट में, एक मात्रा में आपको देनी है। बॉन मील आपको एक चम्मच देनी है, डी ए पी, एन पी के आपको आधी आधी चम्मच दे के गुड़ाई करनी है। और देखिए फिर आप अपने गुलाब का देख सकते हैं, ग्रोथ भी देखेंगे और आप कलियां भी देखेंगे। देखिए कितना सुंदर कलर आया है और आप ये देखिए कितना अच्छा चल रहा है, ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो रही है, बहुत अच्छा हो रहा है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस तरह से अपने गुलाब की केयर करें। Bye friends.